हेलो दोस्तो, Flipkart flagship day sale are live, yes, Flipkart का flagship sale start हो चुका है, this is the right time to purchase a smartphone on Flipkart, because बहुत सारे phone का price डाउन हुआ है, जैसे iPhone 15 का price बहुत ही डाउन हुआ है, मैं almost सारे phone cover करने वाला हूँ इस वीडियो में, 10,000 से लेके 15,000 तक, और कुछ ऐसे phone के बारे में बताऊंगा जो अभी launch नहीं किय हैं, और जिनके लिए आपको wait करना चाहिए इस sale में, तो बिना की जिदेरी के चलिए start करते हैं, सबसे पहले under 10,000 में, एस smartphone की जो deals मिलने वाली है, Redmi 30C 5G या फिर Poco M6 5G, दोनों इस सेम expect के साथ आते हैं, बस price का अंतर है, Miratec Dimensity 6100 Plus का प्रोसेसर मिलता है, 15 मेगा पिक्सल का कैमरा सेटप, 5000 एमेज की बैटरी विद 18W का फाज चार्जर सपोर्ट, Redmi 30C का MRP 10,499 है, जो कि डिसकाउंट होने के बाद, net effective price 9,499 हो जाता है, और Poco M6 5G का net effective price 7,999 है, उसके बाद Vivo T3 Lite 5G मिलता है, इसमें आपको Miratec Dim Dimensity 6300 का प्रोसेसर मिलता है, 5000 एमेज की बैटरी विद 15W का फाज चार्जर सपोर्ट, 50 प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा सेटप और 8 मेगा पिक्सल का फ्रन्ट कैमरा मिलता है, प्राइज 10,499 है, और net effective price 9,999 है, उसी के साथ साथ एक और phone under 10,000 में आते हैं, Moto G34 5G, एसे भी आते हैं, और 4 ही phone recently launch हुआ है, सबसे पहले Viewer T3X 5G, इसमें आपको Snapdragon 6 Gen 1 का प्रोसेसर, 50 प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा सेटप, 6000 एमेज की बैटरी और 44 वार्ट का चार्यर मिलता है, प्राइज 13,499 है, और net effective price 12,499 है, उसके बाद CMA Phone 1 5G, MediaTek Dimensity 7300 का प्रोसेसर, 50 प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा सेटर, 5000 एमेज की बैटी और 33 वार्ट का चार्यर मिलता है, 15,999 इसका प्राइज है, बाद net effective price 14,999 हो जाएगा, Next Phone Oppo K2LX 5G, MediaTek Dimensity 6300 का प्रोसेसर, 32 प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा सेटर, 5000 एमेज की बैटरी मिलती है, और 45 वार्ट का सुपर वुक्स चार्जर मिलता है, प्राइज इसका 12,999 है, बाद net effective price 1199 हो जाता है, उसके बाद Poco M6 प्लस 5G, Snapdragon 4 Gen 2 का प्रोसेसर, 100 वार्ट मेगा पिक्सल का डूल कैमरा सेटर, 50-30 एमेज की बैटरी, प्लस 33 वार्ट का चार्जर मिलती है, इस फोन का डिल प्राइज 12,999 है, या फिर Poco X6 न्यू भी कंसीडर किया जा सकता है, इसका भी डिल प्राइज 13,499 है, उसके बाद दो फोन आत चार्जिंग सपोर्ट, Poco M6 Pro का प्राइज 11,999 है, और नेट इफेक्टिव प्राइज 11,249 हो जाता है, रेडमी 2L का 11,999 है, और नेट इफेक्टिव प्राइज 10,999 हो जाता है, रेलमी के तरफ जाना है तो रेलमी 2LX को भी कंसीडर कर सकते हो, या फिर रेलमी P1 5G को भी कं 12,999 है, बाट नेट इफेक्टिव प्राइज 10,999 हो जाता है, पी वन का प्राइज 15,999 है, और नेट इफेक्टिव प्राइज 14,999 है, मोट रोला के तरफ जाना है तो मोटो जी 64 भी ले सकते हो, डील प्राइज 12,999 है, इसके अलावा समसम के तरफ जाना है तो समसम F34 भी कंसी डेकर सकते हो इसका भी डील प्राइज 12349 है अब बात करते हैं 15000 से 20,000 के प्राइज सेगमेंट में सबसे पहले रियल्मी के टोपोन आते हैं रियल्मी पीवन प्रो और रियल्मी टूएल रियल्मी पीवन प्रो में 6 जन 1 का प्रोसेशर मिलता है 50 दीप्लस 8MP का डूएल चामरे सेट अप और 5000 अमेज की बैटरी मिलती है रियल्मी पी वन प्रोव का डेल्ल प्राइज 16,999 है रियल्मी टुएल में डियामेंज सीटी 6100 प्लस का प्रोसेशर 108 Megap का का डेल्ल प्लाइज रियल्मी के बैटरी मिलती है डेल्हाइज 16,149 है उसके बाद 3 फोन आते हैं सबसे पहले Moto G85 5G इसका डील प्राइज 16,999 है दूसरा Weaver T3 5G इसका भी डील प्राइज 16,999 है तीसरा Poco X6 5G इसका डील प्राइज 17,499 है अब बात करते हैं 20,000 से 25,000 के प्राइज में जो फोन आते हैं सबसे पहले 3 फोन जो recently launch हुए है Realme 13 Pro 5G इसका डील प्राइज 23,999 है दूसरा Moto H50 Fusion इसका डील प्राइज 20,999 है तीसरा Nothing Phone 2A डील प्राइज 20,999 है उसके बाद Poco X6 Pro इसका डील प्राइज 22,999 है फिर Redmi Note 13 Pro डील प्राइज 22,249 है उसके बाद बात करते हैं 25,000 से 30,000 के प्राइज रेंज भी सबसे पहला Motorola H50 Pro इसका डील प्राइज 27,999 है उसके बाद Realme 13 Pro Plus डील प्राइज 29,999 है फिर Poco F6 जिसका डील प्राइज 25,999 है उसके बाद फिर OPPO F27 Pro Plus जिसका डील प्राइज 25,999 हो जाता है अब बढ़ते हैं Flexible Level के तरफ उससे पहले में कुछ upcoming smartphone के बारे में बताने वाला था आपको सबसे पहले Nothing Phone 2A Plus ये फोन का प्राइज 24,999 होने वाला है दूसरा Infinix Note 48 5G इसका प्राइज 13,999 होगा तिसरा Vivo V40 Series और चवथा Google Pixel 9 Series कुछ-कुछ फोन का सेल स्टार्ट हो चुका है और कुछ-कुछ फोन आने वाले हैं अब बढ़ते हैं प्राइज के अगले सिंग्मेंट के तरफ 30,000 से 40,000 के प्राइज रेंज में Flexible Level का सबसे पहला फोन Samsung Galaxy S23 FE इसका डिल प्राइज 32,999 है उसके बाद OPPO Reno 12 Pro इसका डिल प्राइज 34,999 है फिर Xiaomi 14 CV डिल प्राइज 39,999 है उसके बाद Realme GT 6 डिल प्राइज 36,999 नेक्स फोन गूगल के तरफ से Google Pixel 7 जिसका डिल प्राइज 30,999 है अब बढ़ते हैं अपने प्राइज सेग्मेंट के उपर तरफ 40 से 50,000 के बीच में जो फोन आएंगे सबसे पहले iPhone 13 जो की डिल प्राइज इसका 48,449 होने वाला है उसके बाद Samsung Galaxy S23 डिल प्राइज 41,799 Motorola Edge 50 Ultra डिल प्राइज 49,999 और Google Pixel 7 Pro जिसका डिल प्राइज 42,999 है 50 के से अबब वाले फोन सबसे पहले iPhone 15 और दूसरा iPhone 14 Plus iPhone 15 का डिल प्राइज 62,224 है और iPhone 14 Plus का 54,999 है तो दोस्तों मैंने आपको हर एक प्राइज सेगमेंट में आपको स्मार्टफोन के बारे में बताया हूँ इस चैनल में टेक से रिलेटेड वीडियो आईगी अगर आपको वीडियो इंफर्मेटिव लगी तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए